नमस्कार दोस्तों करेला खाने के फायदे दोस्तों करेला बले ही सवाद में कड़वा होता है लेकिन इसके फायदे जबरदस्त हैं इसकी सबजी को बले ही बहुत से लोग पसंद नहीं करते हैं लेकिन इसे खाने से शरीर कई बिमारियों से बच सकता है करेला विटामिन्स मि के लिए दवा से कम नहीं है इसे खाने से पाचन भी बढ़िया रहता है सुगर ही नहीं कब्ज हार्ट वेट लोस और कलेस्ट्रोल में इसके कई फायदे होते हैं दोस्तों डायबिटिक लोगों के लिए तो यह रामबान ही है डायबिटीज से दुनिया बरके अनेक लोग पी करे इसे मदूमे में लाब होता है यह अगनाशय को सवस्त बनाकर इंसुलिन के उठबातन को सही करने में मदद पहुचाता है या ताजे करेले के रष में अनेक पोशक ततो होते हैं इसकी 10-15 मिली लीडर मातरा पीने से भी मदूमे में बहुत लाब होता है दोस्तों करेले जब हम खाते हैं दोस्तों तो क्या होता है उसको पचाने के लिए कैलोरी की जरूरत होती है डाइजेस्ट करने के लिए कैलोरी की जरूरत होती है और वो कहां से निकल के आती है जो हमारी बोड़ी में फैट सोता है कैलोरी से फैट बनता है और ये इसको बरन कर देता है क्यों तो इसलिए क्रेला एक मैत्वपुर्ण ओस्दी के रूब में है या यू कहें क्रेला हमारे शरीर के लिए रामबान ओस्दी है दोस्तो क्रेला जो है वह लिवर को साफ रखता है यानि कि आपको अगर यूरिन संबंदी कोई भी समस्या है दोस्तो तो इसमें भी यह रामबान की तरह काम करता है क्योंकि यह प्यूरिफाइड करता है बेसिकली बल्ड को भी प्यूरिफाइड करता है हमारा बल्ड जो है वह अगर सही है बोड़ी में जिस जिस चीज की जुरूरत होती है सही रहने के लिए वह सारी चीजों की बरपाई होती है क्योंकि बल्ड हमारे पूरे शरीर में सेर्कुलेट करता रहता है और उसी की बदोलत हमारा पूरा सरीर जो है वह संतुलित रहता है और बल्ड में अगर सारी चीजों यानि की जो जो चीजे चाहिए होती हैं उनकी मातरा सही रहे संतुलित रहे तो हमारा सरीर सवस्त रहता है और यह काम करता है करेला क्योंकि करेला जो है खून को प्यूरिफ पाइड है तो आपकी बिमारी वैसे ही खतम हो जाती है सारी बिमारिया और मोटा पा भी नहीं बढ़ पाता है इसके अलावा करेला में मोजुद पोसक तक तो खूनी बवासीर में भी लाब पहुंचाता है कूनी बवासीर वाले लोग 20-30 मिली लीटर करेले के काड़े में ची करेला के पत्ते के रस में एक ग्राम सोट 500 मिली ग्राम काली मिर्च और 500 मिली ग्राम पीपल का चुरून मिला ले इसे दिन में तीन बार पिलाने से मासीक धरमविकारों में लाब होता है इसके अलावा गठिया या जोडों के धर्द में करेले की सबजी खाने और दर्द वा वात रोगों को आराम मिलता है इस तेल की मालिस करने से गठिया तता वात के रोग में फायदा होता है तो दोस्तों यह थे करेला खाने के जब रदस्त फायदे दोस्तों वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद अगर वीडियो पसंद आई हो और अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर सेर करें मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार दन्यवा सबस्त रहो और मस्त रहो